तुड़े नमबर 84 तो यहां पे बहुत इंपोर्टन ट्रिक मैं आपके लेके आचुका हूं तो इस वीडियो इस गोई तो इस वीडियो इस गोई वेरी इंपोरेंट फॉर नीट एंड जरूर देखेगा और यह ट्रिक मैं बोल चकता हूं कि आपके लिए बहुत हैल्फूल होगा अब समझे ऐसे कुछ दे दिया गया और आपको बोला गया है कि कुछेंगे साल्इब्लीटि ओडर किसकी सबसे ज्यादा किसकी कम है अब कैसे मैश कर सकते हो कैसे बता सकते हो रीजन लॉजिकल थिंकिंग क्या होनी चाहिए आपकी वह चीज़े में इसमें बताने वाला हूं ऐसे भी questions आपको मिलते हैं तो इसको आपको कैसे solve करना है मैं ये वीडियो में आपको पुरा detail में बताऊंगा trick ये है क्या ध्यान में रखना है आपको radius difference ठीक है more will be the radius difference between cation and anion more will be the solubility तो जितना ज्यादा difference है cation और anion में उतना ज्यादा solubility होगी ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है एक example में लेता हूँ देखे एक small size और एक small size तो ये एक small size आपको cation मिल गया एक small size anion मिल गया अगर ये दोनों एक साथ हैं तो यहाँ पर solubility कम होगी क्योंकि difference आपको नहीं दिख रहा है दोनों small size है पर एक small size cation है और anion large size का है तो यहाँ पर difference आपको दिख रहा है cation और anion में और उसकी वज़े से क्या हो जाएगा radius में difference दिखेगा और इसकी वज़े से क्या solubility जो आपका order है वो आप easily पहचान सकते हो जहाँ पर मैं बात करता हूं इसके लिए आपको यह चीज़ें आनी चाहिए orders पता रहने चाहिए ठीक है अगर मैं बात करता हूं यहाँ लिथियम की और सेजियम की यहाँ घर Ilium की बात करता हूं इन सब कि अगर मैं बात करूँ तो lithium जो है जैसे कि आपको पता है 3 atomic number तो इसका मतलब यह चीज है कि इसका radius भी बढ़ा होगा ठीक है यही logic आपको लगाना है beryllium में भी और यहाँ पर भी हमें बात करता हो fluorine और iodine की तो किसका atomic size कैसे आप पहचान सकते हैं हम basic सीख के आचुके हों कि नीचे से उपर जाते हैं तो size कम होता है उपर चैसे नीचे आते हैं तो size बढ़ता है तो iodine की सबसे ज़्यादा बड़ी size है as compared to fluorine यह तो logic सबको पता है तीक है दूसरे चीज़ हमें क्या याद रखना है यह चीज़े कुछ मैं मेरी दरब से बता रहा हूँ यह चीज़ अपने दिमाग में आप रख लीजिए अगर large size की बात करते है तो iodine तो आपको पता यह है ठीक है iodine आपको पता है साथ साथ में क्या याद रखना है CO3- NO3- SO4- और CLO4- इन सबकी large size होती है कैसे याद रखना है? iodine की तो large size होती है क्योंकि सबसे नीचे आता है दूसरा कैसे याद रखना है? इन सबका that is CO3- NO3- SO4- and CLO4- सबके जितने भी हैं large size में count होती है इनकी size बड़ी होती है small size में सिर्फ आप fluorine तो याद ही करते हो क्योंकि सबसे उपर है size तो कम होगी ही पर साथ साथ में उसके OH याद रखना है सिर्फ एक exception है आपको याद रखना है यह किसी के साथ connected होता है तो याद रखना है कि उसकी size जो है वो क्या होगी small होगी अब questions को हम tackle करने की बात आती है यहाँ पर ऐसा यह चीज़ याद रखेगा अगर मैं बात करता हूँ LI-CLO4 आपको कैसे पता करना है lithium उपर है तो small size तो इसको आपको लिखने ना है small size और CLO4 मैंने अभी just सिखाया है large size तो इसका size क्या है large तो यहाँ पर difference आपको दिखेगा large size small size मतलब इसकी solubility जादा होगी यह reason है यहाँ पर हम यही चीज़ बात करने वाले देखे questions को आप जल्दी जल्दी तुरंदी 10 second में solve कैसे कर सकते हो यहाँ पर LI CLO4 अभी just मैंने बताया small size कैसे सबसे उपर है यसलिए और LI CLO4 का तो large size होता ही है यही चीज़ अगर मैं यहाँ पर बात कर लूँ तो इसका large size है और CLO4 का भी large size है यहाँ पर difference आपको नहीं दिखने मिलेगा और यहाँ पर difference आपको दिखने मिल रहा है जैसे के मैंने बोला more will be the difference more will be the solubility तो यह चीज़ आप आता सकते हैं यह सबसे ज़्यादा solubile होगा यह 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 ठीक है यह चीज़ मैं आगर बाता हो LI NO3 तो NO3 माइनस अभी जस्ट हम बात करके आए है क्या बात क्याता है यहाँ पर NO3 माइनस का आपको पता है क्या होता है लाज साइज में यह लाज साइज है और लिथियम स्मॉल साइज है difference आपको पता चल गया तो इसकी solubility ज़्यादा होगी as compared to large size and large size यही चीज़ अगर हम लोग दूसरे में बात करता हूँ देखे NAI I की large size होती है और NA जो है सबसे उपर आता है ग्रूप में सबसे उपर आता है इसलिए उसकी small size यहाँ पर आपको difference दिखेगा atomic radius में यहाँ पर मैं बात करता हूँ सबसे नीचे आता है यह चीज़ आपको पता ही होगा यहाँ पर हम यही चीज़ देख रहे हैं कि large size large size एक साथ आ रही है तो उसकी solubility जो है कम हो जा रही है ठीक है तो यह सिंपल सा logic है ऐसे यह सारी questions आपको करने है lithium वाले जो भी थे मैंने बता दिये चार अगर मैं बात करता हूँ beryllium के देखे be co3 यहाँ पर भी logic वही है be और ba दोनों में से कोन सबसे नीचे आता है that is ba ठीक है beryllium आता है यह चीज़ आपको बता रहना चाहिए कि ba सबसे नीचे है और उसका size जो है large size होगा और co3 का भी large size है तो last size last size difference नहीं हुआ तो इसकी solubility बहुत काम होगी तो यहाँ पर solubility order इसकी सबसे ज़्यादा है सबज मैं है एक और question देख लेते हैं last ओएच माइनस जैसे कि मैंने बोला था exception है ओएच माइनस की small size याद रखना है आपको ओएच माइनस जो है that is small size और be जो है वो भी small size यहाँ पर difference आपको नहीं देखने मिलेगा और be जो है large size है और ओएच जो है small size है यहाँ पर आप याद रखे solubility इसकी जादा होगी as compared to this all दाट वास अल अबाट इस वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अपने दोस्तों के चाहाँ चैट कीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए आप हमें टेलिग्राम पर भी फॉलू कर सकते हैं इस नाम से हमारा चैनल है डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी उस पे क्लिक करके आप डिरेक्टी जॉइन हो सकते हैं आप ये नाम से सर्च करके भी डिरेक्टी जॉइन हो सकते हो तैंक यू तैंक यू सो मच